हेलो गाइस वेल्कम बैक टो मैं चैनल बत्तनी आर्ट्स आज की यह वीडियो बहुत इस्पेशल होने वाली है मेरे लिए भी और क्लाइंट के लिए भी तो इस वीडियो में से क्या इस्पेशल है इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पूरेगा सुबाइस मुझे कमिशन वर्क आया हुआ है मैंने इस पिक को पहले ही देख लिया है और यह मेरे लिए टास्क होने वाला है तो सोचा मैंने क्यों नाएक वीडियो बना दू जिससे आपको भी समाझ आए कि मैं कैसा काम करता हूं तो आपको दिखाता हूं यह कैसा है तो आप अपने देखे लिया पिक कितने पुरानी है ईत बुडियो मैंने क्लाइं जायस को कि कर हां कि तो क्लाइंट यह कि यह सहते हैं उपक को एडियो कर लेता है मैं पिक को एडिट करने के लिए मोटरा एकसाओ को यूज्स उनकी डॉटर भी रहे तो उन्होंने उनकी डॉटर की कुछ पिक सेंड किये तो मैंने इस पिक को चूस किया जो की पोट्रेट के लिए परफेक्ट है और इस एडिट किये हुए पिक पे हम ग्रिट्स ले लेंगे जिससे आउटलेंड रो करने में इसी रहेगा अब नेक्स्ट श्टैप यह जो पिक है हमारे पास हम इसको स्कैन करके अंकल की चाहरे को प्रिंट ले लेंगे जिससे कि हम इस पे इसली ग्रिट्स ड्रॉ कर सके कि कि अंध फिए एंड सेम उनके डाॉटर के फेस का भी प्रिंट ले के इस पे ग्रिट्स ड्रॉ कर लेंगे ऑअडन मैंने पूरे पोट्रेट के लिए जो ट्रैट्स बना थे उसको मैंने ड्रॉ कर लिया है अब अंकल के फेस के लिए जो ग्रिट्स हैं उनको मैं ड्रॉव करूंगा ताकि अंकल का चाहरे का आउटलेंड ड्रॉव कर सकूँ हैं सेम उनके डॉटर के चाहरे को भी बनाने के लिए मैं ग्रिट्स ड्रॉव करूँगा एक बर फेस के आउटलेंड ड्रॉव होने के बाद मैं पूरे पोर्ट्रेट के लिए आउटलेंड ड्रॉव कर लूँगा एक बर पूरे पोर्ट्रेट के लिए आउटलेंड ड्रॉव होने के बाद में हम शेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं सो गाइस अगर आपको ग्रिट्स लेने आउटलेंड ड्रॉ करने या शेडिंग करने में प्रॉलम होती है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में टिप्स के साथ में वीडियो लेके आऊंगा सो गाइस आपको मेरे वीडियो कैसे लगी अगर मेरे वर्क आपको पसंद आया हो तो नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर